हेई वाट्सम गाइज कैसे हो आप सभी लोग तो गाइज आज का जो वीडियो है बहुत यादा इंप्वर्टन है कि क्या वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं अपने लैपटॉक में या नहीं कर सकते हैं तो या इस सबसे क्योंकि यह बहुत बड़ी चीज होती है कि जब हम इन होना जरूरी है या नहीं है अगर आप दोस्तों केवल एडिटिंग परपस के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो जरूरी नहीं है कि आपके पास बहुत यादा हाई-फाई जो है PC हो गेमिक टाइप आप आपके पास बीश्ट आपके पास अबलेबल हो यह ऐसा जो आपको पता है कि lockdown से याने कि lockdown के बाद जो है मेरा दो से तीन देनों के बाद ही मेरा computer जो है वो high voltage की वज़े से मेरा फोग गया था कि मैं उसके अंदर UPS यूज नहीं कर रहा था मैं और अभी जो है currently मुझे मजबूरी के अंदर मेरे पास एक बहुत ही पुराना HP का laptop थ है और इसका configuration मैं आपको बता देता हूं इसके i3 इसका प्राज जो इसमें प्रोसेसर है फिर्फ जैनेरेशन वाला जिसमें मैंने 6GB का RAM लगाया हुआ है hard drive है इसके अंदर और integrated normal सा GPU है जो एक normal आप क्या सकते हो नो वह normal GPU है इसके अंदर और अभी इसके इसके इलावा यूज कर रहा हूं फिलाल क्योंकि आपको पता है मैंने अभी व्लॉग वीडियो मैंने जस्ट अभी एडिट किया है और मैंने अपने डाला है चैनल बी ओके वाले पर तो वहां जाकर आप देख सकते हो कि उसकी quality वागरा क्या है कैसे है लेकिन इसको करने से पहले आप इस पूरी वीडियो को अच्छी तरी किसा समझ लो तो अभी मैंने इसके इंदर जो है यूज कर रहा हूं मैं अगर आप बात करते हो वीडियो एडिटिंग एक अच्छे software कि तो जो टॉप की चुछ इतनी भी software उसका नाम जैसे प्रीमेर प्रो जो सब दुनिया जानती है वह तरीके से आप उसको अगर स्मूथ तरीके चलाना चाहते हैं तो वो बिल्कुल भी नहीं चल पाएगा इसके अंदर तो मैंने इसके इसके इंदर यूज किया दोस्तो फिल्मोरा फिल्मोरा काफी मतलब की छोटा software है यह ज्यादा space cover नहीं करता और बढ़ी limited features के साथ एवले करके आप उसको देखने ना तो उसमें जो मेरे को basically क्योंकि मैंने camera जो Canon 80D से मैंने सारा सूट किया था वीडियो की quality यह बात है काफी अच्छी होनी चाहिए थी लेकिन मेरे expectation के हिसाब से जो quality जो मुझे मिली है वो दोस्तों बहुत ज्यादा जो है मुझे अच्छा देखन कि उसके अंदर RAM है और 2GB का आपको यहाँ पर AMD Radeon का graphic GPU आपको देखने को मिल जाता है और मैंने hard drive की जगह पर यूज किया है वहाँ पर SSD तो यहाँ पर दोस्तों यह scene है तो उसी case में जब मैं उस वाली laptop पर obviously सी बात है जब मैं गया तो जो performance और जो software मैं सोचा था कि इस प खोल पा रहा था और software की बात करें तो software बिल्कुल without lagginess और मतलब किसी तरकी की कोई भी आपको जो नहीं है latency या lagginess जो basically जो time खराब होता है आपका सबसे बड़ी बात है वो चीज़े मुझे देखने को नहीं मिली उस वाली laptop है बड़ी अराम से और easily तरीके से निकल गया सा आनली जो depend करता है video editing वो depend यानि की video जो rendering और editing जो है और quality जो है उसका depend करता है कि वही आपके पास जो laptop है वो कैसा laptop है याँ पर तो अगर आप start करना चाहते हैं और आप एक beginner है तो ज्यादा best रहेगा कि आप दोस्तों जो है कम से कम RGB वाला RAM वाला कोई laptop लें i3 या i5 जैसे को जिन लगता कोई फाइदा है आपका यहां पर टोरिज में आपको जो हाट राइक भी जगाए पर SSD मिल जाए graphic card कम से कम जो है आपको एक से दो जीवी तो भाई कम से कम आपको मिल जाए आपको अगर यानि की प्रीमेर प्रो जैसे अगर editing software को चलाना है तो अगर आप नॉर् और वीडियो की आपको थोड़ी अच्छी quality अगर चाहिए तो definitely आपको कम से कम GPU एक से दो जीवी का तो लेना ही लेना चाहिए आपको यहां पर तो अगर मैं बात करूं कि मेरे निजर में जो है वो कौन सा best रहेगा laptop तो आप जो है मेरी तरफ से जो है आप कम से कम दो जीव आप लिन्वो ऐसे ब्रैंड पर आप जा सकते हैं काफी अच्छी quality का मिल जाता है आपको महाँ पर लिन्वो की थिक पैड सीरीज आती है उस पर जा सकते हैं उसके अंदर आप ठीक ठाक साप उसके चला पाऊँगे यानिके software को और एक सीरीज और है जो मैंने भी recently मैंने किस होता है और corporate sector में available होता है वो तो आपको OLX पर जोड़ना होगा और तब जाकर कि आप उस laptop को ले पाऊँगे 30 से 32,000 के price range के bracket में तो guys हाँ definitely अगर आपके पास अगर laptop है और आप editing करना start करना चाहते हैं और आप एक laptop पर करना चाहते हैं तो definitely आप ले सकते हैं कोई problem नहीं है अगर बात करते हूं कि आप PC की तो अगर आपको गेम का plan अगर चल रहा है तो definitely आपको जो है computer पर जाना चाहिए अगर आपको केवल video और media की सही आपको related ही आपका काम है तो आपको laptop पर ही रहना चाहिए मेरे साब से तो guys उम्मीद करता हूं कि आप लोगं के वीडियो काफी अच्छी लगी होगी आज के लिए इतना ही instagram के हमें follow कर लो और आपने अगर vlogging channel को follow नहीं किया है तो जाओ यार be okay नाम है हमारे channel का जाकर जाकर आपको subscribe करो पहले यार मैंने दो वीडियो डाले है और बताओ कि आप आपको वीडियो जो है वो कैसा लगा क्योंकि यह मेरा पहला ट्राइथा जो हमने अभी स्टार्ट किया है क्योंकि vlogging का मेरा कुछ खाज़ाद experience नहीं है लेकिन यार मेरी बहुत चाहत थी कि मैं बताओं लोगों को कि मेरे life में कैसा हूं क्या काम करता हूं कैसे कहा जा रहा ह तो यार आपको सारी चूँगा explore करूं तो जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो यार Instagram पर फॉलो करना ब्लून भूलना नवनीद को और नाम Instagram पर टाइप करो और फॉलो कर लो कुछ भी सवाल हो आप वहां पर विया करके मुझसे पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही श्यों बालाइ